हेलो फ्रेंड माई नम इस एशू एंड यू वोचिंग एगरिपूर फ्रेंड इस वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू बिकम एन एगरिकल्चर साइंटिस्ट कि एक एगरिकल्चर साइंटिस्ट कैसे बने और इसके लिए कौन सा एक्जाम होता है क्या exam pattern रहता है, as limit क्या रहती है, क्या qualification required होती है आधी बातों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे तो फ्रेंड इस वीडियो को लास्ट दक जोर देखना जिससा आपको complete information समझ माझा है और फ्रेंड चैनल अपने चैनल को subscribe कर दीजिये, जिससा आपको new वीडियो के update मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे पहले बात करते है requirement board के बारे में कि इस exam को कौनसी board आयजित करवाती है, तो इस exam को agricultural scientist requirement board आयजित करवाती है अब बात करें vacancy के नाम के बारे में, तो फ्रेंड इस vacancy को agriculture research service के नाम से जाने जाता है जिसे short में ARS भी कहा जाता है फ्रेंड अब education qualification के बारे में बात कर लेते हैं, तो फ्रेंड ARS का exam देने के लिए आपकी PhD complete होनी चाहिए यानि कि आपकी doctor degree complete होनी चाहिए अब बात करें किस subject से, तो फ्रेंड इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा लेकिन मैं आपको बता दू कि जिस subject सा आपकी PhD complete है, उसी subject सा आप ARS का exam दे सकते हो और फ्रेंड जिस year exam है, उस year के 1 January को आपकी PhD complete हो जाने चाहिए यदि आपकी PhD 1 January के बात complete होती है, तो आप ARS के exam के लिए eligible नहीं होते हो फ्रेंड अब age limit के बारे में बात कर लेते हैं, तो जिस year exam है, उस year के 1 January को आपकी minimum age 21 साल और maximum age 32 साल होनी चाहिए यदि आपकी उम्र 21 साल से कम या 32 साल से जादा है, तो आप यह exam नहीं दे सकते हो फ्रेंड अब एक्जाम पेड़न के बारे में बात कर लेते हैं, तो ARS के exam टीन पार्ट में होता है सबसब पहले preleWorld में exam होता है, फिर इसके बाद main exam होता है, फिर इसके बाद vital world यानि की interview होता है तो फ्रेंड सबसब पले प्रेलिम एक्जाम के एक्जाम पेटन के बारे में बात करें तो इसमें अब्जेक्टिव टैप क्यूशन पूचे जाते हैं और इसमें क्यूशन की बात करें तो इसमें 150 क्यूशन पूचे जाते हैं जो की 150 मार्क्स के होते हैं इसके बाद negative marking की बात करें तो इसमें negative marking होती है एक question रोग ओने पर 1 by 3 mark काट लिये जाते है इसके बाद duration की बात करें तो यह exam 2 गंटे का होता है फ्रेंड इसके बाद main exam के बारे में बात करें तो इसमें descriptive type question पूछे जाते है टोटल मार्क्स की बात करें तो इसमें 250 मार्क्स का यह paper होता है इसके बाद duration की बात करें तो यह 3 गंटे का exam होता है इसके बाद main exam में 3 section होते हैं section A, section B और section C इसके बाद number question की बात करें तो section A में 40 question पूछे जाते हैं जिसका answer 10 word में देना होता है और यहार section A 80 marks का होता है इसके बात करें section B की तो इसमें 20 questions होते हैं और total marks 100 होते हैं और friend section C में 6 questions पूछे जाते हैं जो कि 60 marks के होते है तो friend इस पेकार main exam में total 66 questions पूछे जाते हैं जो कि 240 marks के होते हैं friend यदि आप prelim और main exam clear कर लेते हो तो friend आपका वाइबा वह इस होता है जो कि 60 marks का होता है friend अब discipline के बारे में बात कर लेते हैं कि किस discipline से यानि कि किस subject से आप ARS का exam दे सकते हो तो friend जिस subject से आपकी PhD complete है उस subject से आप ARS का exam दे सकते हो तो friend इन subject से आप ARS का exam दे सकते हो तो सबसब आले agricultural biotechnology, agricultural entomology, agricultural microbiology, genetics and plant breeding, nematology, plant biochemistry, plant pathology, plant physiology, seed science and technology, इसके बाद animal biotechnology, animal genetics and breeding, इसके बाद animal nutrition, animal physiology, animal reproduction and gynecology, dairy microbiology, dairy technology, इसके बाद livestock production management, veterinary medicine, veterinary microbiology, इसके बाद veterinary parasitology, इसके बाद veterinary pharmacology, fishery resource management, fish processing technology, agricultural chemicals, agricultural metrology, agroforestry, agronomy, soil science, agricultural extension, farm machinery and power, land and water management, और इसके बाद engineering, तो फ्रेंड यही आपकी PhD इन subject से complete है, तो आप ARS के exam के लिए eligible हो, तो फ्रेंड यह थी ARS exam के बारे में complete information, फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनले के सब्सक्रेब जरू करें, जिससे आपको agriculture exam related new वीडियो को नोडिफिकेशन सब्सापलाई मिल जाए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तुम् झाल झाल मिल जाए, ञे ओर झाल झाल के लिए दोस्तुम्